इस वीडियो में बात करने वाला है, इमेज फाइल फॉर्मैट के उपर, एक्जाम में इस टॉपिक के उपर पाच माग का क्वेश्चन पूछा जाता है, तो अभी ज़ाधा समय को वेशने करते हैं, हम लोग डायरेक्ली फाइल फॉर्मैट के उपर जम करते हैं, तो अभी व फॉमएट फॉमएट है और गर्ट का होता है अब पंस्वा फॉम पय पकर करदे संग का मतलब कर करते हो कोई वह बहुत इमेजेल के नाम के पाद एक फॉर्माट जूद जाता है मतलब dot tiff dot bmp dot jpeg ऐसे उसको हम extension बोलते हैं तो अभी सबसे पहला file format tiff जिसका full form होता है tagged image file format अब tagged image file format का मतलब यह होता है कि जब भी आप internet से कोई भी image download करते हो generally उस image का extension tiff होता है अब यह जो tiff file format है वो compression को support करता है अब यह compression का मतलब क्या होता है compression का मतलब यह होता है कि अगर आपका image suppose 10 MB का हो तो compression techniques उस पे apply करने के बाद वो 10 से 7 MB का हो जाएगा मतलब from 10 it will become 7 MB मतलब उसका size जो है वो reduce हो जाएगा उसको हम compression बोलते हैं उस compression को achieve करने के लिए कुछ compression techniques हमें apply करने पड़ते है compression techniques like vector compression then there is half man compression और भी बहुत सारे compression techniques होता है तो इसे हम कहते है compression अब तो यह जो TFF है वो compression को support करता है तो इसका मतलब यह कि इस extension में हम image को compress कर सकते हैं तो अभी अगर आपका image compress हो गया तो उसके वज़े से दो चीज़े होगी सबसे पहली चीज़ यह होगी कि उसका जो quality है मतलब image का quality है वो कम हो जाएगा मतलब अगर suppose उस image का quality originally HD था तो download करने के बाद यह कंसे compress करने के बाद वह average quality का हो जाएगा मतलब आपको quality में sacrifice करना पड़ेगा और दूसरी चीज़ जो होगी compression करने के बाद वह यह है कि उसका जो storage size है वो reduce हो जाएगा मतलब compression आप कर रहे हो मतलब बड़े size के image को आप छोटा कर रहे हो इसलिए वह आपके memory में कम storage लेगा मतलब कम size लेगा तो अभी चार मेजर पॉइंट से थे सबसे पहला मेजर पॉइंट यह था कि जब भी आप internet से कोई भी इमेज डाउनलोड करते हो तो generally वह डॉट टी एफ एक्सेंशन से होता है सेंड कि पॉइंट यह था कि डॉट टिए फफ एक्सेंशन को सपोर्ट करते है कंप्रेशन का मतलब क्या होता मैंने आपको बता हैumbsole हो third point is that कि compression को support करता है इसलिए दो चीज़े हो सकती है पहली चीज़ हो सकती है कि उसका जो quality है वह average हो जाएगा and the second thing is that कि वह storage में कम size acquire करेगा तो this is all about dot tiff extension अब हम हमारे second extension के तरफ मुड़ते हैं जिसका नाम है dot bmp का फूल फॉर्म होता है बिट मैप ग्राफिक इमेज फाइल फॉर्मेट अब बीएंप क्या होता है बीएंप इस ड्यालोग बाइं Microsoft मतलब यह Microsoft के द्वारा बनाया गया extension है अगर सब्सक्राइब के लिए वह लिए नाम का सौफ्ट्वेर है हरें में होता है तो जब आप वहाँ पर इमेज सेव करते हो जनरली वह डॉट बीएंप एक्स्टेंशन से से होती है अब यह जो डॉट बीएंप एक्स्टेंशन है वह compression को support नहीं करता और क्योंकि वह इसी लिए वह जो इमेज का क्वालिटी है वह अच्छा होगा मतलब अगर सब्सक्राइब क्वालिटी का ही रहेगा वह कम नहीं होगा यह जो होगी वह है कि वह स्टोरेज में एक अच्छा खासा साइज एक्वायर करेगा मतलब इमेज का साइज कम नहीं हो रहा है साइज वही है इसलिए वो स्टोरेज में उतना ही साइज एक्वायर करेगा तो अभी चार पॉइंट्स सबसे पहले पॉइंट की है कि वह माइक्रोसोफ्ट के द्वारा बनाया गया हुआ एक्स्टेंशन है सेकंड पॉइंट इसाट कि जो इमेज का क्वालिटी होगा वह बहुत अच्छा क्वालिटी होगा है कि स्टोरेज वह उतना ही उक्वाय करेगा जितना उसके करना चाहिए मतलब कम स्टोरेज उक्वाय नहीं करेगा आपको स्टोरेज थोड़ा सा सैक्रिफाइस करना पड़ेगा अब हम हमारे थर्ड एक्स्टेंशन पर आता है जिसका नाम है जे पी इजी जे पी इजी जे प गया हुआ था अब यह जो JPEGA इस वरी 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 सिमिलर टू T IFF अब इसमें जो है वह आप T IFF के सारे पॉइंट्स लिख सकते हो हो आमें टीं पॉइंट्स सकते हो सबसे पहला पॉइंट कौन सा कि यह कि है कि इमेज का जो क्वालिट्य वह थोड़ा दिकरी यह हो जाएगा मतलब अगर आपका image HD में वह हो जाएगा average और दूसरी चीज़ जो होगी वह कि यह स्टोरेज में कम स्पेस एक्वायर करेगा तो आई होप आपको इस तीनों image file format समझ में आ गए होगे एक्जाम में इसके उपर पाच माग का question पूछा जाता है तो अगर एक्जाम में पाच माग का 6 साल के papers का अभ्यास करके notes में ऐसे questions डाले जो एक्जाम में आती है मतलब exactly वही answers लिख है जो आपको exam में लिखने चाहिए and जो लिखके आपको exam में full marks मिलेंगे and क्योंकि subject में बहुत सारे sums आता है इसलिए notes में हमने सारे के सारे sums डाले and ऐसे नहीं कि सिर्फ एक sum डाले हर एक topic का कम से कम 3 sums डाले जो हमने एक ही method से solve किया है तो इससे क्या होगा आपका प्रैक्टिस भी हो जाएगा and आपको उस method के उपर grip भी आए जाएगी and then exam में जब ऐसे sums आएंगे तब आप easily solve कर पाऊगे तो अगर आपको notes purchase करना है तो notes कैसे purchase करते हो उसका simple सा method मैंने description में दे रखा है तो आप उस method को follow करके जो की बहुत simple है आप notes purchase कर सकते हो and फिर भी अगर आपको कुछ नहीं समझ रहा है तो मैंने मेरा WhatsApp number भी description में दे रखा है तो आप मुझे directly WhatsApp पे contact कर सकते हो so this is the end of this video अभी आप मुझे आपको दो बहुत important चीज़े बतानी है सबसे पहले important चीज़े है कि मेरा एक दूसरा चैनल जिसका नाम है प्लैनेट ओजस यहां पर हम एक motivational वीडियो आम एक यहां पर मैं ऐसी चीज़े शेयर करता हूँ जिन चीज़ों ने मुझे मेरे लाइफ में आगे बढ़ने में बहुत जादा हल्प किया है अगर अगर आपको आपके लाइफ में इस टॉपिक के ओपघर बनाया विडियो बनाया है वैसे लगबक हर एक टॉपिक के ओपर वीडियो बनाया है और उन सारे वीडियो को combine करके मैंने एक playlist बना है और उस playlist का link मैंने description में दे रखा है So अगर आपको सारे वीडियो देखने हैं तो उस playlist पर जाके आप सारे वीडियो बिल्कुल free में YouTube पर ही देख सकते हो So this is the end of this video अगर आपको वीडियो पसंद आए इस वीडियो को देख थम्स अब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and don't forget to share this video with your friends लाकि वो भी ऐसे subject में अच्छे marks score कर सके So thank you for watching this video and have a nice day. Bye-bye